नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। Pakistan द्वारा जो सीमा पार आतंकवाद को बढ़ावा दिया जा रहा है, उसने दरअसल भारत के समक्ष कुछ नई चुनौतियां पेश की हैं। इन चुनौतियों की बात करें तो दरअसल सीमा पर इस समय सख्त पहरा है, सुरक्षा तगड़ी है, हमारे सुरक्षा बल हमेशा मुस्तैद रहते हैं। यह देखते हुए पाकिस्तानी आतंकवादी अब कश्मीरी युवकों को, यानी कि जो कश्मीर के स्थानीय युवक हैं, उनको जिहाद के रास्ते पर चलने के लिए प्रेरित कर रहे हैं, उनको वहीं घाटी में ट्रेनिंग दे रहे हैं। और इन लड़कों को जब भर्ती किया जाता है तो उनको पहला काम सिखाया जाता है कि आप किस तरीके से जम्मू कश्मीर पुलिस के हथियार लूटिए, उन हथियारों से ट्रेनिंग दी जाती है और आखिरकार फिर उनको जिहाद के रास्ते पर बढ़ा दिया जाता है। और हमने देखा कि किस तरह से जो घाटी का ही स्थानीय युवक था Adil Ahmed Dar, उसने बड़ा विस्फोट किया, हमारे 40 सीआरपीएफ के जवान शहीद हो गए। और इसके अलावा जो अगर हम देखें, कुछ ऐसी रिपोर्टें सामने आई हैं जो बताती हैं कि जो आतंकवादी हैं उन्होंने कश्मीर में विस्फोट का अपना तरीका बदल दिया है और ये तरीका कुछ कुछ माओवादियों से मिलता जुलता है। हालांकि अभी इस बात के कोई ठोस सबूत नहीं है, कोई तथ्य नहीं है कि माओवादियों का और कश्मीरी आतंकवादियों का कोई आपस में संबंध है या इनकी कोई बातचीत होती है, लेकिन अगर हम तरीका देखें तो तरीका कुछ कुछ माओवादियों जैसा है। दरअसल जो वाहनों की चोरी रोकने के लिए जो इलेक्ट्रॉनिक उपकरण होते हैं उनका इस्तेमाल अब करने लगे हैं ये कश्मीरी आतंकवादी। और अभी जिस तरीके से जो पुलवामा की घटना हुई है उसमें भी इस बात से इनकार नहीं किया जा रहा है कि रिमोट कंट्रोल से उड़ाया गया हो, हालांकि उसने गाड़ी भिड़ा दी थी अपनी, लेकिन ये भी एक बात सामने आ रही है कि रिमोट कंट्रोल का भी इस्तेमाल किया गया हो। और इसके अलावा अगर हम बात करें इन जो ये जो आतंकवादी खासतौर पर पुलवामा की घटना पर भी हम रहें तो इसमें एक चीज़ और सामने आई है कि ये जो आतंकवादी थे ये सर्विलांस, जो मोबाइल फ़ोन सर्विलांस की पकड़ में आने से बचने के लिए YSMS सुविधा का इस्तेमाल कर रहे थे। अब ये दोनों क्या चीज़ें हैं, आइए हम आपको बताते हैं। हाल ही में एक रिपोर्ट से खुलासा हुआ है कि विस्फोट को अंजाम देने के लिए आतंकवादियों में मोटरसाइकिल और वाहनों की चोरी रोकने में उपयोग होने वाले रिमोट अलार्म या चाबियों के इस्तेमाल की प्रवृत्ति बढ़ी है। आशंका है कि हाल में पुलवामा में सीआरपीएफ के काफिले पर हमले में इसी तरीके को अपनाया गया हो, जिसमें 40 जवान शहीद हो गए। जम्मू कश्मीर में आतंकवाद रोधी क्षेत्र में कार्यरत जांच एवं सुरक्षा एजेंसियों द्वारा तैयार रिपोर्ट के अनुसार आतंकवादियों ने रिमोट संचालित आईईडी विस्फोट के तरीकों को असरदार बनाने के लिए इसमें अचानक बदलाव किया है और इसके लिए वे इलेक्ट्रॉनिक उपकरण जैसे कि mobile phone, walkie talkie set और दुपहिया या चारपहिया वाहनों की चोरी की वारदातों को रोकने में उपयोग होने वाले यंत्रों का इस्तेमाल कर आईईडी विस्फोट कर रहे हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार ये इलेक्ट्रॉनिक उपकरण बाजारों में बड़ी आसानी से उपलब्ध होते हैं और कश्मीर घाटी में मौजूद आतंकवादी रिमोट संचालित आईईडी विस्फोटों को अंजाम देने के लिए इन उपकरणों का इस्तेमाल करते हैं। इससे वे न सिर्फ सुरक्षा बलों के साथ आमने सामने की मुठभेड़ से बचते हैं, बल्कि ऐसे हमलों में हताहतों की संख्या भी अधिक होती है।
राज्य में आईईडी विस्फोट के इतिहास और इसके उभरते चलन पर जारी रिपोर्ट में आशंका जताते हुए कहा गया है, अन्य राज्यों में नक्सली विस्फोट के लिए जिन उपकरणों का इस्तेमाल करते हैं, आशंका है कि जम्मू कश्मीर में आतंकवादियों द्वारा भी भविष्य में अपने मंसूबों को अंजाम देने के लिए चोरी की वारदात रोकने वाले उपकरणों का इस्तेमाल बढ़ सकता है। इसलिए जम्मू कश्मीर में तैनात सुरक्षा कर्मियों को और अधिक सतर्कता बरतने की जरूरत है। पुलवामा हमले की जांच कर रहे जांचकर्ताओं ने आशंका जताई है कि 14 फरवरी को हुए विस्फोट को Jaish E Muhammed के एक आतंकवादी ने अंजाम दिया। इस शक्तिशाली विस्फोट को अंजाम देने के लिए आतंकवादी ने एक कार में आरडीएक्स मिश्रित विस्फोटक रखा था और जम्मू श्रीनगर राजमार्ग पर जवानों के काफिले में सैनिकों को ले जा रही एक बस को निशाना बनाया था। रिपोर्ट में कहा गया है कि कुछ समय पहले शोपियां जिले में सेना की 44 राष्ट्रीय राइफल्स के जवानों को निशाना बनाकर आईईडी विस्फोट किया गया था। पता चला है कि इस विस्फोट को दुपहिया वाहनों को चलाने एवं बंद करने में इस्तेमाल होने वाली रिमोट युक्त चाबी का इस्तेमाल कर अंजाम दिया गया था। इसके अलावा पुलवामा में सीआरपीएफ के जवानों पर हमले में एक और नई जानकारी सामने आ रही है। इस हमले की जांच में लगी सुरक्षा और खुफिया एजेंसियों को सुराग मिला है कि Jaish E Muhammed के हैंडलर हमले को अंजाम देने वाले आतंकी Adil Ahmed Dar से peer to peer software service से कनेक्टेड थे। Jaish E Muhammed के संचालकों ने इस सर्विस का इस्तेमाल इसलिए किया क्योंकि वे मोबाइल फोन सर्विलांस के दायरे में आने से बच जाएं। आतंकियों ने peer to peer software service, जिसे YSMS या ऐसे ही मोबाइल ऐप के जरिए डार से दिसंबर 2018 तक संपर्क रखा था। खुफिया सूत्रों के हाथ YSMS message की कॉपी लगी है। खुफिया एजेंसियों का मानना है कि ये मैसेज पुलवामा हमले के बाद किए गए हैं। एक संदेश में लिखा गया है कि जैश का मुजाहिद अपने मकसद में कामयाब हुआ और दूसरे संदेश में लिखा गया है भारतीय सैनिक और दर्जनों गाड़ियां हमले में खाक हो गईं। YSMS कोड मैसेज को भेजने के लिए ultra high radio frequency model का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें एक रेडियो सेट को एक फ़ोन से अटैच किया जाता है जिसके अंदर कई कोई सिम कार्ड नहीं होता है। रेडियो सेट असल में एक छोटा ट्रांसमीटर होता है जो वाईफाई सुविधा से युक्त होता है। इस वाईफाई से मोबाइल को कनेक्ट किया जाता है। YSMS app dark web में 2012 से उपलब्ध है। Pakistan में मौजूद आतंकी संगठनों ने एक नया संस्करण बना लिया है जो ऐसी फ्रिक्वेंसी इस्तेमाल करता है जो दिसंबर से किसी भी मॉनिटरिंग डिवाइस की पकड़ में नहीं आया है। पीयर टू पीयर सर्विस का उदाहरण टोरेंट से होने वाली डाउनलोडिंग है। इस दौरान दुनिया के किसी भी हिस्से में एक कंप्यूटर दूसरे कंप्यूटरों से इंटरनेट के जरिए जुड़ा रहता है और इस सर्विस में आपस में फाइल शेयर करने के लिए किसी सेंट्रल सर्वर की जरूरत भी नहीं होती है। इस वजह से इस पर लगाम लगाना चुनौतीपूर्ण रहता है। तो देखा आपने कि किस तरीके से जो आतंकवादी हैं वो तकनीक का दुरुपयोग कर अपने मिशन को पूरा करने में लगे हुए हैं, लेकिन जो भारतीय सुरक्षा, भारतीय रक्षा एजेंसियां हैं, भारतीय खुफिया एजेंसियां हैं, वो कोई कमजोर नहीं है। उनके पास भी उच्च तकनीक है और इन लोगों के जो संदेश हैं पकड़ने में वो माहिर हैं और लगातार ऐसा काम किया जा रहा है। पुलवामा हमले को लेकर जो जांच रिपोर्टें सामने आ रही हैं, जो खुफिया रिपोर्टें सामने आ रही हैं, उसके आधार पर सुरक्षा बल आगे की कार्रवाई कर रहे हैं। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की देश दुनिया की खबरों को पढ़ने के लिए, देखने के लिए आप लॉग ऑन करें Prabhasakshi.com।